सुप्रभाद बच्चों कल हम जो कहानी शुरू किये थे दोस्त के मदद उसमें हम कुछ काम भी दिये थें चीत्र बनाने के लिए बहुत बच्चों ने बहुत अच्छे तरीके से चीत्र बनाये थें कचुआ और किसकी? कच्छुआ और लुम्री की तो आज हम कहानी को आगे पढ़ेंगे कल हम कहां तक पढ़े थे कि एक तलाव के किनारे में एक लुम्री घर बना करके रह रही थी और तलाव में रहते हुए एक कच्छुआ लुम्री से दोस्ती बना ली और दोनों दोस्त बीच बीच में तलाव के मान पर आकर के बात करते थे एक दिन अचानक एक तेंदुआ बहां आया और हमला बोल दिया उसके बाद लोमडी तो भाग करके अपना डेरा पे पहुंच गया लेकिन बहुंच गयी लेकिन कच्ववा बेचारी बहुत धीरे धीरे चलता है तो वो अपना तलाव तक नहीं पहुंच पाए और तेंदुआ उन तक पहुंच गया और तेंदुआ चलांग में से उस तक पहुंच के उसको पकड़ लिया आगे आज हम पड़ेंगे यहां से कच्ववे को कहीं छूपने का भी मोका नहीं मिला क्योंकि हम पहले ही बताया थे कि तेंदुआ जो है बहुत ही तेज जानवार है बहुत ही चोस्त तंदुरूस्त और बहुत ही बलसाली है तो कच्ववे को मोका ही नहीं मिला तेंदुए ने क्या किया तेंदुए ने कच्ववे को मुह में पकड़ा और उसे खाने के लिए एक पेड के निचे चला गया तो देख सकते हो आप यहां कि कैसे नाखून से जकड करके मुझ से कच्छूए को तिन्दवाने पकड लिया और एक पेड के निचे ले करके चला गया लेकिन दातों और नाखूनों को पूरा जोर लगाने पर भी कच्छूए के सक्त खूल पर खरोंच तक नहीं आई तो आप जानते होंगे कि कच्छूए के जो खोल होते हैं वो बहुत ही हर्ड और सक्त होते हैं सक्त होने के कारण उस पर तिन्दवाने के जो नाखून है और दात है उसमें नहीं कुछ असर कर पाया तो कच्व क्या हो गया, अपना मुझ अपना टंग सब अन्दर कर लिए और कच्व को ते नदूए ने नहीं पकड पा, पकड लिया लेकिन उनको कुछ नहीं कर पा, लोंडी अपनी मान से देख रही थी, लोंडी क्या कर रही थी, ये शारे चीज देख रही थी, उसने कच्छुए को बचाने की तरकीव सोची उसने मान से जहांक कर बाहर देखा और भोलेपन के साथ बोली तेंदुए जी कच्छुए के खोल को तोड़ने का मैं आसान तरीका बताती हूं तो लोमडी यहां अपना दोस्ती निभाती है कैसे लोमडी को लगता है कि मैं बहुत चल कि के साथ तेंदुए से कच्छुए को बचा सकता हूं बचा सकती हूं तो उन्होंने क्या किया तेंदुए को बोला कि तेंदुए जी कच्छुए के खोल को तोड़ने का मैं असान तरीका बताती हूं तो तेंदुए को लगा कि हां हो सकता है इसको मैं तो तोड़ नहीं प फेग दो तिंदुवबा को क्या बता है कि इसे पानी में फेग दो ठोड़ी देर में पानी से इसका खोल नरम हो जाएगा चाहो तो आजुआ कर देख लो तो तो ऌंडुब दो तो ब्ली ने बताई कि इन को आप नहीं खा पा रहे हो तो असान तरीका यह है कि इनको पानी में फिक दो तेन का खोल जो है नरम हो जाएगा फिर आप खा लेंगे इसको तो तेंदुए को विश्वास आ गया और तेंदुए को और क्या कहा कि आजमा करके भी आप देख सकते हैं तो तेंदुए ने कहा ठीक है अभी देख लेता हूँ यह कहकर उसने कच्छुए को पानी में फेख दिया बस फिर क्या था गया पानी में तो इस तरह से पानी में गया तो पानी उनका घर है और तेंदुए तो पानी में जा नहीं सकते हैं और चलाकी के साथ, तेंदूए के हाथ से अपना दोस्ट कचुओ के, कचुओ को बचा लिया। तो यह था आज का कहानी, आज इस कहानी को आज हम complete कियें। और इस कहानी को जो है आप आराम से सुन्दर करके आराम से दीडे से एक-एक सब्द को पूरा कहानी को आप अपना कॉपी में लिखेंगे और ग्रूप में भेजेंगे तो आज के लिए आपका यही काम है आप दोस्त की मदद इस कहानी को अच्छी तरह से लिग करके फोटो क्लिक करके ग्रूप में भेजेंगे और अभी वाग से भी से निवेदन है कि आगे हम गूगल मीट या फिर जूम क्लासेस के तुरू लाइव क्लासेस भी ले सकते हैं तो आप जूम एप इंस्ट्रॉल कर लीजिए आपके फोन पर और उसमें जब हम लाइव पढ़ाएंगे तो बच्चों को उसमें लाइव पढ़ने के लिए मदद कीजिए आगे जाकर के हम लाइव क्लासेस में मिलेंगे धन्यवाद